कोई एफआईआर है प्रेमचंद के खिलाफ? कितने मुकदमे हैं प्रेमचंद के खिलाफ? उससे ज़्यादा मुकदमे तो योगी आदित्यनाथ के खिलाफ हैं। अगर यादव खड़ा हो गया तो क्या होगा? जिस तरह से तुम लोग माहौल बना रहे हो, तो इनके बुलडोजर का चक्का खोल लिया जाएगा, जो नट बोल्ट लगता है ना, खोल के छटका दिया जाएगा। हमारा सवेरे 1 लीटर दूध निकल जाएगा ना यादवों के घर से, उसका पैसा तो 4 ठो घर वैसा बन जाएगा।
ये उचित है ब्राह्मण वर्सेज यादव बनाना इस नरसंहार को?
देखिए, हम नहीं बना रहे हैं, ब्राह्मण वर्सेज यादव। कौन लेखपाल नापी किया भाई? कौन कानून को नापी किया? कहाँ से जरीब चलाई गई? कहाँ झंडी गाड़ी गई? कहाँ किस पत्थर से लाया गया? प्रेमचंद को मरने के बाद माफिया घोषित कर रहे हो। अगर है कहीं उनके खिलाफ कोई किसी ने कोई एप्लीकेशन दिया है पहले? हमारे यहाँ के सांसद तो है दिनेश लाल यादव निरहुआ, बड़ा सीना ठोके कहता है कि मैं गाजीपुर का यादव हूँ, हमको वोट दे दो, अब की आओ तो बताते हैं तुमको।
हमारे साथ वीरेंद्र यादव जी हैं, किसान नेता हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे। बुलडोजर की कार्रवाई की बात हो रही है कि भाई premchand yadav के घर पर बुलडोजर चलेगा। उनकी बेटी बता रही कि पहले निशान कहीं और लगाया गया था, पूरे घर पर लगा दिया गया निशान की पूरा घर बुलडोजर से ढा दिया गया।
अरे भाई, काहे बुलडोजर चलेगा और क्यों चलेगा? हम तो ये पूछ रहे हैं काहे चलेगा?
कह रहे खलियान पे बनाए हैं वो।
खलिहान पे बना है कौन, किसने बताया? अभी जो स्थिति है, जो ग्राउंड पे, ज़मीन पे, अभी कैसे आपने नापी करा दिया? खेत खाली नहीं है, किस पत्थर से आपने नापी करवाया? कहाँ झंडी गड़ी, कहाँ से मिलाया गया? अभी जरीब चल सकती है क्या खेतों में? जो स्थिति है, नापी के लिए जरीब चलाई जा सकती है? कौन लेखपाल वहाँ जरीब चलाएगा? कौन कानून को, कौन तहसीलदार वहाँ जरीब चलाने की स्थिति में था? ये सरकार के इशारे पे, योगी आदित्यनाथ और सलम मणि के इशारे पे एक सीधे साधे व्यक्ति को, प्रेमचंद को मरने के बाद माफिया घोषित कर रहे हो। अगर है कहीं उनके खिलाफ कोई किसी ने कोई एप्लीकेशन दिया है पहले? कोई एफआईआर है प्रेमचंद के खिलाफ? कितने मुकदमे हैं प्रेमचंद के खिलाफ? उससे ज़्यादा मुकदमे तो योगी आदित्यनाथ के खिलाफ हैं। प्रेमचंद के खिलाफ तो एक मुकदमा नहीं है, योगी आदित्यनाथ के खिलाफ तो बहुत सारे मुकदमे हैं। तो आखिर ये जो है मतलब फ्रॉड किया जा रहा है कि प्रेमचंद माफिया था। प्रेमचंद जनप्रतिनिधि था, जिला पंचायत का सदस्य था, गांव का प्रधान था, लोगों में लोकप्रिय था। तो आज भी पूरे इलाके में उसके खिलाफ कोई बोलने को तैयार नहीं है। सारे लोग कह रहे हैं कि प्रेमचंद बहुत अच्छे आदमी थे, मिलनसार थे। जो व्यक्ति उनसे चुनाव हारा था, रामनिवास पासवान, उससे हम लोगों की मुलाकात हुई पकड़ी बाजार में, तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई, प्रेमचंद जी से मैं चुनाव हारा था, 400 वोट से वो हमको हराए थे, और हम वही व्यक्ति हम लोगों को प्रेमचंद के घर ले गया, उनकी बच्चियों से हम लोग उसी वजह से मिल पाए। अगर रामनिवास पासवान हम लोगों के साथ नहीं होते, वहाँ के जो वर्तमान जिला पंचायत सदस्य हैं, तो हम लोग वहाँ नहीं पहुँच ही नहीं पाते। इस तरह की घेरीबंदी की गई थी कि हम लोग वहाँ नहीं पहुँच पाते। तो हम धन्यवाद देंगे कि रामनिवास पासवान जो वहाँ के जो वर्तमान जिला पंचायत सदस्य हैं, उन्होंने हम लोगों को वहाँ पहुँचाया। हम लोग वहाँ गए, परिवार से मिले, और परिवार से मिल के जो हम लोगों ने हकीकत जानी तो ये जाना कि प्रेमचंद का परिवार बहुत ही सीधा साधा परिवार है। उसके घर में जो बच्चे हैं पढ़ाई लिखाई करते हैं, उनका भाई जो है देवरिया में रहता है और परिवार के लोग, तो वो आदमी माफिया कहाँ से हो गया भाई? वो तो एक सामान्य किसान परिवार लगा। और दूसरी चीज़, आश्चर्य चीज़, जो मीडिया पे प्रेमचंद के घर की फोटो दिखाई जा रही है, जूम करके बड़ा सा बना के दिखाया जा रहा है। अरे भाई साहब, कितने फुट का? 40 फुट का कुल मकान होगा वो, 40 फुट से ज़्यादा उसकी लंबाई चौड़ाई नहीं है, उसको ऐसा दिखाना है कि राजमहल टाइप का। तो ये जो ब्राह्मण मीडिया और जो ब्राह्मण सोच के, ब्राह्मणवादी सोच के लोग हैं, जो मनुवादी सोच के लोग हैं, जो इस तरह का व्यवहार कर रहे हैं, इनको पता नहीं है कि अगर यादव खड़ा हो गया तो क्या होगा। जिस तरह से तुम लोग माहौल बना रहे हो, अगर यादव बिरादरी खड़ी हो जाए तो क्या होगा? यादव भी तुम्हारे रास्ते पे चलना शुरू कर दे तो क्या होगा? जो भैंस चराने वाला डंडा एक दिन घर से निकल जाएगा ना, पता चल जाएगा कहाँ गए तुम। है औकात, है औकात जो है, जिस दिन डंडा यादव बिरादरी निकाल ले तो कहाँ रहेंगे, कहाँ रहेंगे?
ये उचित है ब्राह्मण वर्सेज यादव बनाना इस नरसंहार को?
देखिए, हम नहीं बना रहे हैं, ब्राह्मण वर्सेज यादव मजबूरी में बनाना पड़ेगा। अगर वो यादव के नाम पे वहाँ उत्पीड़न कराएंगे तो यादव भी चूड़ी नहीं पाना है। हमारा भी अपना इतिहास है, हम भी पंजा से पंजा मिला के हुकूमतों से लड़े हैं। कोई ऐसे लोग नहीं हैं कि हमको आप ढकेल दोगे, हमको आप ढकेल नहीं पाओगे। और हम किसी से डरते हैं। यादव समाज कभी किसी से नहीं डरा है, वो न्याय पसंद समाज है। यादव समाज न्यायप्रिय समाज है, किसी के साथ ना इंसाफी होती है। जब बताइए, सूबे में सामंतवाद 90 के पहले जो सामंतवाद था, उसके खिलाफ कौन खड़ा हुआ पूरे उत्तर प्रदेश में? यादव ही तो खड़ा हुआ। किसी के साथ अगर अन्याय, जोर जुल्म, अत्याचार हुआ तो सामंतों ने किया, तो उसके बरखिलाफ यादव जाति के लोग ही खड़े हुए और उनका जवाब दिए।
अगर बुलडोजर की कार्रवाई हो जाएगी, उनके घर को ढहा दिया जाएगा, तो फिर क्या करेगा ये यादव समाज?
बुलडोजर का पहिया खोल लिया जाएगा वहाँ पहुँचने के पहले, उनका बुलडोजर उलडोजर वहाँ नहीं जाएगा, लोग सपना ना देखें।
बेदखली का आदेश हो चुका है।
उस आदेश का कोई मतलब नहीं, फर्जी आदेश है वो, फर्जी आदेश। उनके ऐसे कह देने से आप जो अवैध मान लेंगे? कैसे नापी कराए आप? और वो जो फर्जी नाप कराए हैं ना, उनके खिलाफ भी FIR होगी। जो वहाँ के SDM होंगे, जो वहाँ के कानूनगो होंगे, एक बार नापी नहीं होती, 4 बार होती है, 10 बार होती है। और बगैर इस सीजन में तो पूछ रहा हूँ, कौन लेखपाल नापी किया भाई, कौन कानूनगो नापी किया, कहाँ से जरीब चलाई गई, कहाँ झंडी गाड़ी गई, कहाँ किस पत्थर से लाया गया? नापी के लिए हम जानते हैं, हम किसान हैं, 3 बिंदु तय होता है। कौन कौन पॉइंट तय करके आप बिना 3 बिंदु फिक्स किए आप किसी जमीन की पैमाइश नहीं कर सकते। कहाँ बिंदु फिक्स किया गया? ये गुंडई है, जबरदस्ती है कि आप जो चाहोगे वही कर लोगे? अरे कर ही नहीं सकते हैं, ये मौसम ही नहीं है। इस तरह की नापी जोखी जो है वो जब फसलें कट जाती हैं, आप कराते हैं नवंबर में जब धान कट जाता, आप कराते सबसे अच्छा समय होता है। ज़्यादातर पत्थर नसब और नापी के काम गर्मियों में होते हैं जब खेत खाली होते हैं। अभी तो आप कहीं जाएंगे जरीब लेकर के तो कहीं पता चला कि 2 फुट पानी है, कहीं 1 फुट का कचरा है, कैसे जरीब चलेगी भाई? जरीबा नहीं चल सकती है, कैसे आप नापी करा दिए?
इसका मतलब जो है ये पूर्वाग्रह से ग्रसित लोग हैं और ये फर्जी तरीके से नापी करा के प्रेमचंद का मकान गिराना चाहते हैं। और हम पूरे शिद्दत के साथ कह रहे हैं कि मकान नहीं गिरा पाएंगे, कानूनन भी नहीं गिरा पाएंगे। अगर ये कानून तोड़कर उसको गिराने की कोशिश करेंगे तो इनके बुलडोजर का चक्का खोल लिया जाएगा, जो नट बोल्ट लगता है ना, खोल के छटका दिया जाएगा।
देवेश दुबे को जहां तक बताया जा रहा है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार कि 40 लाख से ज़्यादा रुपए की उनकी सहयोग हो चुकी है। ऐसे में यादव परिवार का सहयोग लोग करेंगे?
देखिए, वो सरकार पैसा भिजवा रही, हम लोग भी गए तो वहाँ एक
तमाम ब्राह्मण तमाम संगठन ऐसे जो करें हमने मदद की है।
संगठन उंगठन एक रुपया का मदद नहीं किया। यार कहाँ क्या करते हैं, कितना पैसा उनके पास है, वो समाज बहुत चिल्लाते हैं कितना पैसा रखें। हमारा सवेरे 1 लीटर दूध निकल जाएगा ना यादवों के घर से, उसका पैसा तो 4 ठो घर वैसा बन जाएगा और हम लोग बनवा देंगे। तो धमकी कोई ना दे कि प्रेमचंद का घर गिरा देंगे। वैसा 10 मकान 4 मकान एक दिन में यादव परिवार 1 लीटर दूध से बनवा सकता है, ये हमारी हैसियत है। और दूसरी चीज़, वहाँ सूर्य प्रताप शाही पैसा भिजवा रहे हैं, योगी आदित्यनाथ पैसा भिजवा रहे हैं। अगर योगी आदित्यनाथ न्यायप्रिय हैं, उनके अंदर ठाकुर दिमाग नहीं है, वो ठाकुर सोच के नहीं है, तो उनको दोनों परिवारों से मिलना चाहिए था। अगर ब्रजेश पाठक जातिवादी नहीं है तो दोनों परिवारों से मिलना चाहिए था। क्यों ब्रजेश पाठक जो है वहाँ जाके ब्राह्मण परिवार से मिलते हैं, यादव परिवार से नहीं मिलते हैं? ये जो सूबे के ब्राह्मण मुख्यमंत्री हैं, डिप्टी सीएम है, ब्राह्मणों के हैं कि सबके हैं?
अब करें दोनों परिवारों से मिलना चाहिए था। अभी akhilesh yadav आज वहां पर आने वाले हैं और हमने रवि किशन का बयान देखा। रवि किशन कह रहे हैं कि akhilesh yadav वहां जा रहे हैं तो राजनीति ना करें, वो दोनों परिवारों से मिले, दोनों परिवार की मदद करें।
अब रवि किशन सलाह देंगे akhilesh yadav को, रवि किशन सलाह देंगे। रवि किशन जैसे लोग जो है नाचें गाएं, उनको समाज का ज्ञान नहीं है, किस तरह की भाषा बोलते हैं। रवि किशन और मनोज तिवारी और दिनेश लाल यादव निरहुआ, ये गैर प्रासंगिक लोग हैं। ये हमारे यहाँ के सांसद तो है दिनेश लाल यादव निरहुआ, बड़ा सीना ठोक के कहता है कि मैं गाजीपुर का यादव हूँ, हमको वोट दे दो, अब की आओ तो बताते हैं तुमको कैसे वोट मिलेगा, आओ अब की आजमगढ़ तो बताते हैं। तो ये नाचने गाने वाले लोग akhilesh yadav को सलाह देंगे, ये नाचने गाने वाले वीरेंद्र यादव को सलाह देंगे। आप एमपी एमएलए होना एक्सीडेंटल है, आप हो गए, आप नेता नहीं हो, आप नेता नहीं हो। akhilesh yadav नेता है, उसको इस सूबे की जनता नेता मानती है, पिछड़ा दलित समाज उसको नेता मानता है। अब akhilesh yadav को रवि किशन सलाह देंगे? akhilesh yadav समाजवादी नेता है, उन्होंने तो पहले ही कह दिया कि हम दोनों परिवारों से मिलेंगे। अरे यार, akhilesh yadav कहाँ जातिवादी है? जिसकी पत्नी राजपूत हो, जिसके परिवार में बहुएं जो है कई जातियों की हों, तो वो कहाँ से जाती? वो तो समाजवादी परिवार है नेताजी का।
तो akhilesh yadav के ऊपर जातिवादी का ठप्पा आप लगा ही नहीं सकते हो।
किस तरीके की न्याय चाहते हैं आप इस पूरे मामले में?
हम चाहते हैं कि न्यायिक जांच हो, दोनों परिवारों को न्याय मिले और सलभ मणि का भी कॉल डिटेल चेक किया जाए जिस दिन हत्या हुई है, एक दिन पहले से एक दिन बाद तक। मुझे तो लगता है कि उस पूरी जड़ में अगर कोई सबसे बड़ा मास्टरमाइंड है तो सलभ मणि त्रिपाठी वहाँ का एमएलए, उसकी जांच कराएं।
भरे मन से कह रहे थे देख लेंगे, समाजवादी पार्टी के जो लोग गुंडे हैं।
अरे भाई, सबसे बड़ा गुंडा माफिया तो खुद है, खुद है वो सबसे बड़ा माफिया गुंडा है, वो क्या कहेगा? वो लोग गुंडा ही कर रहा है वहाँ। कोई यादव नेता तो वहाँ जाके नहीं अभी भाषण दिया, कोई वहाँ जाके सभा तो नहीं किया, ये क्यों कर रहे हैं सब? ये गुंडाई ये कर रहे हैं और हमको ललकार रहे हैं। हम गुंडाई नहीं करते हैं, बहुत शराफत से रहते हैं, शराफत से रहने वाले लोग हैं। लेकिन एक चीज़ कहना चाहते हैं, हमारे स्वाभिमान से मत खेलो, हमारे स्वाभिमान को मत ललकारो, नहीं तो पता नहीं चलेगा, नहीं तो पता ही नहीं चलेगा क्या हो जाएगा।
आप।
सलभ मणि त्रिपाठी वहाँ ब्राह्मण वर्सेज यादव करवा रहा है, ब्राह्मण वर्सेज यादव जाति हिंसा कराने की कोशिश वहाँ सलभ मणि त्रिपाठी योगी आदित्यनाथ के इशारे पे करा रहा है। ये खेला है जो ब्राह्मणों की हत्या हुई है। तमाम पूर्वांचल से लेकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक ब्राह्मण नाराज था भाजपा से, ब्राह्मणों की हत्या हुई थी। तो ये जो है किस तरह से ब्राह्मण सेंटीमेंट को बीजेपी के साथ खड़ा कर सके, उसके लिए सलभ मणि त्रिपाठी को ठीका मिला है। ये ठीका लिया है, ठेकेदारी कर रहा है।